हेलो गाइस वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल तो आज फ्लिपकाट से एक प्रोड़क्ट में नमंगवाया है यह एक प्लास्टिक का टी टेवल है जो कि स्वगत कंपनी का है और इसकी पैकेजिंग काफी अच्छी थी और यह काफी अच्छे से मुझे रिसीव हुआ है और यह मुझे मैंने फ्लिपकाट से 1210 रुपए में पॉचेश किया है अगर आप लोग भी इस प्रोड़क्ट को चेकाउट करना चाहते हैं पॉचेश करना चाहते हैं तो लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बताऊंगी क्योंकि यह प्रोड़क्ट मैंने अपनी यूज के लिए मंगवाया है तो पहले देख सकते हैं कुछ प्लास्टिक बोगा टाइप था उसमें रिसीव हुए मैंने सोचा था पहले इसे फार होंगी नहीं क्योंकि अगर प्रोड़क्ट टैम निकला या कुछ निकला तो इसी में वापस जाएगा लेकिन पैकेजिंग इसकी काफी ज्यादा अच्छी थी काफी ज्यादा इन्होंने टेप लगा रखा तो मुझे फार नहीं पर उसके बाद से आप लोग देख सकती है काटन टैप का निकला था इसके अंदर मुझे कोबल रैप टाइप का था उसमें भी वह रैप था मैंने इसे भी फार दिया क्योंकि यह खुली नहीं रहा था तो जैसा कि आप अब देख सकते हैं इसे खुलने में मुझे काफी प्राप्लम हो रहा था और गाइज यह काफी हार्ड प्लास्टिक है अच्छा है ऐसा नहीं है कि जनरली जो हम लोग कभी ले लेते हैं प्लास्टिक वह पर पुल-पुल टाइप का रहता है या फिर उस प अच्छी बात है कि जो लोग रेंटल हाउस में रहते हैं या जिन्हें हमेशा मूव करना होता है उसको जिनों पर जिनका ट्रांसफर वाले जॉब है या फिर मूव करना हो तो लोग यह ले सकते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि इतना इसली पैक हो जाता है यह और प्लास्टिक का पैकेजिंग तब इसमें से यह प्रोडक्ट निकला है और मैंने इसे चेक किया कि कुछ स्क्राइज या फिर क्रैक तो नहीं है या डामेंस तो नहीं है लेकिन नहीं सब कुछ अच्छा था तो फिर मैंने इसके सेलोटेप को निकाले और यह जो आप देख पैर रखने के लिए लिए तो यह नीचे में फिक्स होगा और इसके बाद इसके चार पैर हैं जो कि आप इसमें स्क्रू बेगरा किसी चीज के जो अतनी है इसली उसे जो आपको एक होल दिक रहा है उसमें फिट करना है और एक ची और गईस इसे फिक्स जब करेंगे तो इ इसका कौन सा पार्ट उपर कर रखना है कौन सा नीचे और जो वो पैर रखने वाला था मेरा सेजिशन यह है कि जब आप एक पैर फिक्स करें तो उसे भी साथ साथ फिक्स करते चले अदरवाई जगर आप चारो पैर फिक्स कर रहेंगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता ह मेरे साथ ऐसा हुआ तो मुझे फिर सबको निकालके फिर से लगाना पड़ा था और गाइस मैं यह इसलिए बोड़ें की मूब करने वाले लोगों के लिए अच्छा है क्योंकि अगर अब इंजिनिरिंग वोड़ या फिर लकड़ी का टी टेवाल या कॉफी टप लेते तो एक तो हैबी होता है दूसरा उसे फिर से रियसेंबल करने में काफी प्रॉब्लम है और यह भी लगता है कि इसे ले जाएं तो कहीं टूट जाएगा या कुछ हो जाएगा और उसके प्राइस भी काफी जादा होते हैं तो देख सबते हैं इसका फाइनल लुक इस टाइप स कहीं कोई दिक्कत नहीं है इसमें आप लग चाहें तो ले सकते हैं और यह देखिए इसका फाइनल लो कितना अच्छा लगड़ा है यह कलर भी काफी अच्छा है काफी प्यारा सा है और जितना बड़ा साइज कॉफी या टी टेबल के लिए होता है उतना ही बड़ा इसका साइज है और यह आप देख सकते हैं इसका फाइनल लूप थैंक यू